अगर आपको आपके relationships में success पाना है आपको अपना Venus अक्टिवेट करना है आपको और भी स्यादा beautiful बनना है एक तुम अपसरा जैसे आपको beautiful बनना है और आपको आपका heart chakra जो है उससे अक्टिवेट करना है तो आप सरूर देखते रहिए ठेक है आपका heart chakra जो है it is associated with both giving and receiving love ठेक है वो आपका सबसे ज़्यादा receptive center है आपके aura में आपके energetic body में it is the receptive center वहाँ से ही आप जो आपके blessings है उसको receive करते हो ठेक है it is the center of love, compassion and emotional balance तो आज ये जो मंत्रा है मैं आपको समझाऊंगी कि उसका मतलब क्या है, break down करूंगी और तो और आपको ये भी पताऊंगी कि उसको chant करते अगर आप करते हैं तो आपको कैसे benefits होंगे, ठेक है तो पहले तो benefits देख लेता है सबसे पहले benefit तो ये है कि आपके, because आपका heart chakra ज्यादा open हो रहा है आप देखोगे कि you are being able to love people better, okay and you are also being able to receive better, ठेक है आपको suppose अगर प्यार में काफी दिक्कत है कि प्यार नहीं मिलता है, इस से नहीं मिलता है, उस से नहीं मिलता है and आपको हमेशा ऐसे लगता है कि सब लोग आपको बहुत you know isolate कर देते हैं, कभी आपको आपकी बात नहीं सुनते है then you can definitely chant this mantra and it will enhance your aura in a way कि आपके आसपास जो लोग भी है वो आपको ज्यादा notice करें और आपको ज्यादा you know प्यार से रखें तो आपका सबसे बड़ा जो benefit होगा is that आपको emotional healing और deep soul healing में बहुत बड़ा help मिलेगा आपका spiritual connection बहुत ज्यादे deepen होगा, ठीक है, बहतर होगा आपको suppose जितना भी आपने life में धक्ये खाये है, वहाँ से जितना भी आपको trauma हुआ है of course all of that has left a scarred in you, right? and आपको उन सब को heal करना है, तो this particular mantra will help you heal it also forgiveness, understanding and relationships में harmony लाने के लिए it's very good, ठीक है आपका self love और self acceptance में बहुत बड़ा एक difference आपको दिखेगा, ठीक है अब देखना आप जैसे बहुत जादा self confident हो जा रहे हो, बहुत जादा खुद को प्यार करने लगे हो, खुद का respect करने लगे हो, ठीक है आपको इसको बस 1008 times everyday chant करनी है, अगर 1008 times नहीं हो रही है, then आप online जाके, you can just listen to it but 1008 times is necessary, तो क्योंकि उसका थोड़ा से अभी effect अगर आपको देखना है, तो 1008 times is the standard everyday, ठीक है and see the magic unfold in your life, तो बीच मंत्र क्या है, याम, ठीक है y-a-m, yam yam is associated with anahata, ठीक है, anahata मतलब क्या है, heart chakra anahata is believed to be the center of love, compassion and emotional well-being chanting the yam mantra is thought to stimulate this balanced energy center and foster feelings of love, connection and harmony, ठीक है yam का जो बीच मंत्र है, इसको of course Sanskrit से लिया गया है और each syllable, या each जो word है, it holds a significance, ठीक है significance यहाँ स्क्रीन पे दिखा देंगे हम now obviously एक बात होता है कि लोग हमेशा यह जो एक मंत्र है, ना ही thousand and eight times सुन सकते है, ना ही बोल सकते है, ठीक है, उतना time किसी के पास नहीं होता है, even though सबसे best results आपको अगर मंत्र से मिलना है, तो हमेशा एक पूरा एक dedication लगा के, मन लगा के जब आप चांट करते हो, तब ही मिलत है, ठीक है, लेकिन suppose कर लीजिए आपके पास एकदम time नहीं है, फिर क्या करें, ठीक है, मैं एक video औरी बना दी हूँ, उस video पर आप ज़रूर focus करना, उस video में आपको, उस video में मैंने yum का जो frequency है, उसको बहुत powerfully amplify करके 1008 times लगा दिया है, ठीक है, subliminal के हिसाब से, तो आपको बस उस subliminal को एक दो मिनिट के लिए सुनना है, और बस खतम आपका काम, उसके बाद आपको और कुछ नहीं करना, so that's all, that's a hack that I am giving you, and thank you very much for watching, as a content के लिए, please stick around.